वेल, आप भी अपने एक credit card से दूसरे credit card का बिल पे करना चाहते हैं या आप चाहते हैं अपने credit card का पैसा अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। इस वीडियो में आपको मैं ये दोनों ही ट्रिक बताने वाला हूँ। मैं आपको टाइम टू टाइम जो है ऐसी वीडियो बनाकर देता ही रहता हूँ जिसमें मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे आप अपने एक credit card से दूसरे credit card का बिल पे कर सकते हैं। जैसे कि आपने इस वीडियो को देखा था जिसमें मैंने आपको एसबीआई के credit card से दूसरे बैंक के credit card का बिल पे करके दिखाया था। तो ये ट्रिक अभी भी वर्किंग है और ये ऑफिशियली ट्रिक है एसबीआई की तरफ से, आप इसको चाहो तो यूज़ कर सकते हो, बट ये जो ट्रिक है थोड़ा सा चार्जेबल है। तो अगर आप एक लीगल वे के थ्रू अगर ऐसे ट्रांजेक्शन करना चाहते हो तो आप इस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा मैंने एक और ट्रिक आपको बनाकर दिया था जिसमें मैंने आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में एक credit card से दूसरे credit card का बिल पे करके दिखाया था। तो समटाइम्स वो जो ट्रिक है वर्क कर रहा है और समटाइम्स नहीं भी वर्क कर रहा है। तो इसलिए कुछ यूजर्स पूछ रहे थे कि कोई नया ट्रिक आया है तो उसके बारे में आप वीडियो बनाकर दीजिए। तो इस वीडियो में हम पहले ट्रिक से एक credit card का बिल पे करेंगे दूसरे credit card से, और एक ट्रिक के जरिए हम credit card के पैसे को बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर से ऑन कर लीजिएगा। और किसी ऑफर या अपडेट की इन्फॉर्मेशन पहले पाना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ में मस्ट ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So back to the topic कि कैसे आप अपने एक credit card से दूसरे credit card का बिल पे कर सकते हैं। सो इस ट्रिक को यूज करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जो कि है S B I YONO application. तो जिनके पास अकाउंट है एस बी आई का वो तो S B I YONO application को यूज़ करते होंगे, लेकिन जिनके पास अकाउंट नहीं है वो क्या करेंगे कि क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेंगे और यहाँ पर सर्च करेंगे एस बी आई यूनिपे। इतना सर्च करते ही आपके सामने जो पहला पोर्टल आएगा इस पे जस्ट आपने टैप कर देना है। नेक्स्ट पेज आपके सामने आ जाएगा जहां पर आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करना बहुत ही ज़्यादा इजी है, आपके पास में अकाउंट ना भी होना तब भी आप यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपका एस बी आई में अकाउंट होना ही चाहिए। तो यहाँ पर आप अपना टेन डिजिट का कोई भी मोबाइल नंबर एंटर करेंगे, कैप्चा को एज इट इज़ यहाँ पर फिल कर देंगे और रिक्वेस्ट ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। आप जिस नंबर के थ्रू लॉगिन कर रहे हैं उस पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ पर एंटर करके सबमिट कर दीजिएगा। आप आ जाएंगे इस वेबसाइट के होम पेज के ऊपर। होम पेज पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। इसमें से आपने एक ऑप्शन को सिलेक्ट करना है जो कि है credit card का। इसे सिलेक्ट करने के बाद में आपके सामने दूसरा पेज आएगा जहां पर आपको अपना credit card को सिलेक्ट करना है, यानी आप किस बैंक के credit card का बिल पे करना चाहते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप S B I credit card का बिल पे करते हैं तो उसका जो सेटलमेंट है ना इंस्टेंट ही हो जाता है, दो से तीन मिनट लगेंगे आपका जो पेमेंट है आपके credit card में सेटलमेंट हो जाएगा। लेकिन आप दूसरे किसी बैंक के credit card का बिल पे करते हैं like H D F C, Axis bank, I C I C I bank, तो इनमें जो है एक दिन से लेकर दो दिनों तक का टाइम लग जाता है आपके credit card में इस अमाउंट को रिफ्लेक्ट होने में। तो इसीलिए इसके जरिए मैं आपको अपने S B I credit card का बिल पे करके दिखाने वाला हूँ। सो मैं एस बी I card को सिलेक्ट कर चुका हूँ। नेक्स्ट पेज में आपको अपना कार्ड का फोर डिजिट एंटर करना है, उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। Then आपके सामने वो सारी डिटेल्स आ जाएंगी जो भी आपके credit card का होगा, यानी आपके कार्ड के ऊपर किस दिन बिल जनरेट हुआ था, बिल जनरेट अगर हो गया है तो, और उसके बाद में कितना उसका ड्यू अमाउंट बना है, तो वो भी आप यहाँ पर देख सकते हो। तो आप चाहो तो टोटल ड्यू अमाउंट को भी आप पे कर सकते हो या फिर आप कुछ उसका पार्ट भी पे कर सकते हो। तो अभी मैं यहाँ पर टोटल ड्यू अमाउंट नहीं पे करने वाला हूँ, आपके सामने ही मैं फर्स्ट टाइम यहाँ पर ट्राई कर रहा हूँ। और मैं आपको भी ये रिकमेंड करूँगा कि जब भी आप किसी भी न्यू ट्रिक का यूज़ करते हैं तो वहाँ पर एक शॉर्ट अमाउंट से ही ट्राई कीजिए। जब वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाता है उसके बाद में आप एक ह्यूज अमाउंट ट्रांसफर कर सकते हैं। तो अभी मैं यहाँ पर अमाउंट चेंज कर देता हूँ, हंड्रेड में यहाँ पर टाइप करूँगा और उसके बाद पे नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा। Then यहाँ पर आपको अपना पेमेंट मेथड सेलेक्ट करना है, किसके लिए आप पेमेंट करना चाहते हैं। तो आपके सामने नेट बैंकिंग, स्टेट बैंक का डेबिट कार्ड, अदर बैंक का डेबिट कार्ड और credit card का भी ऑप्शन है, जो कि जीरो चार्जेस यहाँ पर दिखा रहा है, लेकिन आपने इनमें से किसी को नहीं सिलेक्ट करना है। जो नीचे में यूपीआई का ऑप्शन बना हुआ है उस पर आपने क्लिक करना है। Then next page में आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, वीपीआई और यूपीआई आईडी और क्यूआर कोड का। तो आपने क्यूआर कोड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके प्रोसीड करना है। तो आपके सामने एक क्यूआर कोड जनरेट होकर आ जाएगा, आप उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगर आपके पास में एक फ़ोन है तो, दो फ़ोन है तो आप दूसरे फ़ोन से इस क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली पे नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में जितने भी यूपीआई एप्लीकेशन होंगे वो शो हो जाएगा। तो आपने जिस भी यूपीआई एप्लीकेशन में अपने credit card को लिंक करके रखा हुआ है, जो रुपे credit card है, उस वाले ऐप को सिलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर पेटीएम में अपना रुपे credit card को ऐड करके रखा हुआ है, सो मैं पेटीएम को सिलेक्ट करूंगा। इसने मुझे रिडायरेक्ट कर दिया है। अब यहाँ पर मेरे सामने दो तीन ऑप्शन बने हुए हैं, चाहे मैं बैंक अकाउंट से पेमेंट कर सकता हूँ या रुपे credit card से पेमेंट कर सकता हूँ। तो दो कार्ड मेरे यहाँ पर लिंक है, एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक का रुपे credit card और आईसीआईसीआई बैंक का रुपे credit card. तो मैं आईसीआईसीआई बैंक का रुपे credit card को सिलेक्ट करूंगा, पे नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करूंगा, यहाँ पर जो मेरा एमपिन है उसे मैं एंटर कर दूंगा। इतना करते ही अभी आप देख सकते हो मेरा जो पेमेंट है मेरे रुपे credit card से कट चुका है और इसने अगेन मुझे वेबसाइट के ऊपर रिडायरेक्ट कर दिया है। तो इस पेज को लोडिंग होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, तो मैं आपको बोलूंगा कि आप यहाँ से बैक वगैरह मत कीजिएगा, थोड़ा सा यहाँ पर पेशेंस रख के वेट कीजिएगा। उसके बाद ये ऑटोमेटिक से ही यहाँ पर शो हो जाएगा कि आपका जो ट्रांजेक्शन है सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। ये जो सेटलमेंट है इंस्टेंट ही हो गया है मेरे एसबीआई credit card में, ये आप देख सकते हो। मुझे एसबीआई कार्ड की तरफ से मैसेज भी रिसीव हो चुका है। तो आप इस तरह से अपने एक credit card से दूसरे credit card का बिल इजिली पे कर सकते हैं। अब आते हैं दूसरे ट्रिक के ऊपर, जिसके थ्रू आप अपने credit card के पैसे को बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हो। जितना चाहो उतना कर सकते हो, बट यहाँ पर सम टर्म्स एंड कंडीशंस है जिसे आपको ध्यान में रखना है, तभी आप फ्री ऑफ कॉस्ट में कर पाओगे। तो चलिए वो ट्रिक भी देख लेते हैं। सो इस ट्रिक को यूज करने के लिए आपके पास में होना चाहिए BharatnXT एप्लीकेशन, जो कि आपको प्ले स्टोर पर इजीली मिल जाएगा। बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप वहां से डाउनलोड मत कीजिए, डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के थ्रू डाउनलोड कीजिए। इससे क्या होगा कि आपको कुछ जो कॉइन्स वगैरह मिल जाते हैं जिसका आप यूज़ करके यहाँ पर जो पेमेंट आप करोगे उसमें माइनस हो जाएगा। फर्स्ट टाइम आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे तो रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा और केवाईसी जरूर से कर लीजिएगा, तभी आप इस एप्लीकेशन का यूज़ कीजिएगा। तो मैं इस एप्लीकेशन को काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ, रजिस्ट्रेशन वगैरह कर लिया है, केवाईसी कर चुका हूँ। आप फर्स्ट टाइम आओगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है credit card को लिंक करने का। आप देख सकते हो मैंने कई सारे credit card को लिंक करके रखा हुआ है। ऐड कार्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर अपने credit card को एंटर कर देंगे, जैसे कि ऐड कार्ड मैनुअली वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पर नेम एंटर करेंगे, कार्ड नंबर एंटर करेंगे, एक्सपायरी डेट और सीवीवी एंटर करके अपने कार्ड को ऐड कर लेंगे। ऐड होने के बाद में होम पेज पर आएंगे और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है बिजनेस पेमेंट का। इस वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो देख सकते हो मेरा एक बैंक अकाउंट यहाँ पहले से ऐड है। आप फर्स्ट टाइम आओगे तो बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अकाउंट नंबर और उसी अकाउंट नंबर को कंफर्म कर दीजिएगा, आईएफएससी कोड एंटर कर दीजिएगा और यहाँ एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका जो बैंक अकाउंट है ऐड हो जाएगा। सो मैं बैक कर लेता हूँ, जो मेरा पहले से बैंक अकाउंट ऐड है उसी को मैं सिलेक्ट करके आपको पेमेंट करके दिखाता हूँ। उससे पहले मैं यहाँ पर आपको जो मेरी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री वो दिखा देता हूँ। मैंने यहाँ से कई सारी ट्रांजैक्शन की हुई है और बड़े-बड़े अमाउंट की ट्रांजैक्शन की हुई है। देख सकते हो आप अड़तालीस हज़ार, तेरह हज़ार पाँच सौ, बाईस हज़ार, पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार, चालीस हज़ार, चालीस हज़ार, ऐसे कई सारी ट्रांजेक्शन मैंने यहाँ से किया हुआ है। तो एप्लीकेशन काफ़ी ट्रस्टेड है, जो भी पैसा है आपके बैंक अकाउंट में इजिली ट्रांसफर कर दिया जाता है। होम पेज पर ही आपको बिजनेस पेमेंट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर बैंक अकाउंट को सिलेक्ट कर लेंगे, जो कि मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, आपने अपना अकाउंट यहाँ पर बनाया है, यानी अपने credit card से पैसा ट्रांसफर करने वाले हैं, तो आपने जो बैंक अकाउंट ऐड करना है वो आप अपने किसी दोस्त का या फैमिली मेंबर का ऐड करना है। सेम बैंक अकाउंट और सेम credit card यूज़ करते हैं तो उस केस में आपका जो पेमेंट है फंसने का डर रहता है। तो वैसा मत कीजिएगा, अकाउंट चेंज कर लीजिएगा, यानी आप अपने किसी रिलेटिव्स का, दोस्त का या अपने फैमिली मेंबर में किसी का यूज़ कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अमाउंट एंटर करना है, तो मैं यहाँ पर अभी फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ एंटर कर देता हूँ। ये मैंने एंटर कर दिया। एडवांस रिपेमेंट और इमरजेंसी का ऑप्शन बना हुआ है, तो मैं इमरजेंसी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेता हूँ। आप तीनों में से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो या अपनी मर्जी से भी कुछ लिख सकते हो। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे प्रोसीड करेंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ यहाँ पर ऑप्शन शो होते हैं, जैसे कि क्लासिक पे हो गया, इंस्टेंट पे हो गया, ऐसे करके कुछ ऑप्शन शो होते हैं। तो आज जो है बैंक हॉलीडे है, यानी फर्स्ट अप्रैल को मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, तो बैंक हॉलीडे है, इसलिए यहाँ पर सारे ऑप्शन शो नहीं हो रहे हैं। लेकिन आप दूसरे दिन ट्राई करोगे जिस दिन बैंक हॉलीडे नहीं है, तो दिन यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन शो होंगे, इंस्टेंट पे, क्लासिक पे और क्विक पे। तो आपने क्लासिक पे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, जिससे क्या होगा कि आपका जो पेमेंट है अगले दिन आपके अकाउंट में क्रेडिट होगा। और रही बात फ्री ऑफ कॉस्ट में, तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पर जो चार्जेस दिखा रहा है कि मैं अड़तालीस हज़ार रुपये ट्रांसफर करूंगा तो मुझे आठ सौ सतहत्तर रुपये बानवे पैसे का चार्जेस पे करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो BharatnXT कैश का ऑप्शन बना हुआ है, इसको मैं सिलेक्ट कर लूंगा। ये जो चार्जेस है माइनस हो जाएंगे क्योंकि मेरे पास अभी एक हज़ार चौबीस BharatnXT कैश पड़ा हुआ है। तो अब सवाल आता है कि BharatnXT कैश आएगा कहाँ से। तो देखो ये बहुत ही ज़्यादा ईजी है। पहले तो जो आपने मेरे लिंक के थ्रू इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया होगा उसी के लिए आपको ढाई सौ BharatnXT कैश मिल चुका होगा, जिसका यूज़ करके आप समथिंग नौ से दस हज़ार रुपये ट्रांसफर कर पाएंगे।
उसके अलावा आप जैसे ही किसी को भी रेफर करते हैं इस एप्लीकेशन को, उसके लिए भी आपको BharatnXT कैश मिल जाता है। तो जितने ज़्यादा आप रेफर कर पाओगे उतने ही ज़्यादा आपके पास में BharatnXT कैश आ जाएंगे, जिनकी हेल्प से आप अपने credit card की लिमिट को फ्री ऑफ कॉस्ट में बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर पाएंगे। इसका लाइव प्रोसेस वीडियो मैंने पहले बना रखा है, तो अगर आपको यहाँ पर कोई डाउट भी फील हो रहा है ना, तो आप हमारी उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं जिसमें मैंने इसको लाइव करके दिखाया हुआ है, यानी फ्री ऑफ कॉस्ट में ट्रांसफर करके दिखाया हुआ है। आगे का प्रोसेस बहुत ही ज़्यादा ईजी है। आप जैसे BharatnXT कैश वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, आपका जो चार्जेस है रिमूव हो जाएगा। उसके बाद में आप अपने credit card को सिलेक्ट करेंगे और जिस भी बैंक का credit card सिलेक्ट करेंगे उस पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी से वेरीफाई कर देंगे, देन आपका जो पेमेंट है इनिशिएट हो जाएगा। और आपने यहाँ पर क्लासिक पे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट किया होगा, जिस कारण से ये जो पेमेंट है आपके अकाउंट में अगले दिन क्रेडिट हो जाएगा। सो आपको इन दोनों में से कौन सा ट्रिक बेटर लगा है हमें कमेंट करके जरूर से बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करके शेयर भी जरूर से कर दीजिएगा। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का दिल से थैंक्स। आपको हमारा ये वाला वीडियो भी जरूर से पसंद आएगा तो इसे भी जाकर देखिए। मैं आपसे मिलता हूँ उसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।